रूस में Novosibirsk Oblast के Ust-Tarka गाँव में सैकड़ों मरे हुए कौवे आसमान से गिरते देखे गए हैं। प्रतिदिन कई सौ मौतों की सूचना मिली है। पशु चिकित्सा विभाग के अधिकारियों ने बताया कि सड़कों पर कौवों के शव पड़े देखे गए। वे इसका कारण समझने में विफल रहे और इसका कारण जानने के लिए पक्षियों को post-mortem कर रहे हैं। Sergei Kuzlaykin पशु चिकित्सा विभाग के मुख्य चिकित्सक 1975 से एक डॉक्टर के रूप में काम कर रहे हैं। यह पहली बार है जब उन्होंने ऐसी घटना देखी है और संदेह है कि शायद यह जहर का मामला है, क्योंकि अन्य पक्षियों और जानवरों को स्पष्ट रूप से नुकसान नहीं पहुँचाया गया था। पक्षियों की जाँच की जा रही है। बताया जा रहा है कि आसमान से मृत पक्षियों को गिरते देख स्थानीय लोग दहशत में हैं। उन्हें डर है कि यह किसी काले जादू से संबंधित है और डर है कि यह सर्वनाश है। गौरतलब है कि यह पहली बार नहीं है जब रूस में इस तरह की अजीबोगरीब घटना हुई हो। इससे पहले 2013 में रूस से कबूतरों के भी आसमान से गिरने की खबरें आई थी। इसी तरह की घटनाएँ दुनिया भर में भी हुई है, जिनमें केंट में बड़े पैमाने पर केकड़े की मौत, इटली में जंगली कबूतर की और स्वीडन में जैकडॉ की मौत शामिल है।